हालो फ्रेंज तो फ्रेंज आज मैं एक और बहुत इंटरस्टिंग सुंदर बढ़िया सिंपल आसान जो है प्रोजेक्ट लेकी आई हूँ न्यूबॉर्ण बेबीज के लिए जीरो साइज में जो है ये मैंने कार्डियन बनाया है ये कार्डियन जो है मैंने थोड़ी से थिक वूल में बनाया है तो ये जो वूल है फोर प्लाइ वूल है और पीच कलर में मैंने इसे लिया है और ये जो वूल है ये गंगा के डिजायर वूल है और इसे जो सिलाइएं यूज की है वो है आठ नंबर की तो पूरा का पूरा प जो है मैंने यह खोले थे गंगा की डिजायर वूल के जिसमें यह देखिए यह इतनी वूल बज जाती है और यह पूरा का पूरा सैट अगर आप बनाना चाहते हैं कैप सॉकस के साथ तो 200 ग्राम 200 ग्राम गंगा के डिजायर वूल में आसानी से बन जाएगा तो यह जीरो साइज का न्यूबॉर्ण वेवीज के लिए जो है कार्डिगन है सिंपल है और इसमें जो डिजाइन में यूज किया है बहुत आसान है बिगनर्स जैसे बहुत आसानी से बना लेंगे स्ब्सक एंगर आप फटाफट से अगर कोई कोई न्यूबॉर्ण के लिए कार्डिगन बनाना चाहते हैं तो आप आज की वीडियो को फॉलो करके बना सकते हैं सो चलिए जो है simple तरीके से जो है cast on किया हुआ है ऐसे और फिर छे सिलाईों में जो है यह border बनाया हुआ है छे सिलाईों के border के बाद direct जो है front side से मैंने जो है यह असान pattern जो है यह apply कर दिया है चार रोज का repeat pattern है इसे देखिए मैंने कितने बार बनाया है 50 stitches पे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ नौ बार बनाया है और दो सिलाई है जो है और बनाई है तो यह length जो है इसकी इसकी आती है 7 inches 7 inch के length इस तरही के से आती है उसके बाद देखिए arm holes की कटाई जो है मैंने की है 3-2 के order में दोनों side और उसके बाद जो है यह थोड़ी सी length जो है उपर बनाई है तो यह यहां के बाद देखिए मैंने यह pattern जो है यह बनाया है एक दो तीजिस चार पानए है और दो सलाईय यह यहां पर एक्स्रा वने है तो यह इस सरीके से बनाने के बाद इसकी length जो है उपर मैंने इस सरीके से रखेंगे तो यह आती है हमारी साढ़े 4 inches और इस सरी के से रखेंगे तो इया आती है 5 inches तो यह इस सरी के से back का हिस्सा जो है मैंने बनाके तैयार कर लिया है इसकी total जो length आती है वो है 11 inches 11 inches और इसकी चुडाई देखें यह आती है साड़े दस लगभग तो यह पीछे का हिस्सा जो है वो मैंने कर लिया है तयार अब आगे जो है हमने इसे फ्रंट ओपन रखना है तो अब जो है हम नेक्स्ट बुनेंगे बच्चा अगर पहने तो बच्चे के हिसाब से जो है जो राइट हिस्सा जो आएगा उसे हम बनाने जा रहे हैं तो हम बनाने जा रहे हैं अब 28 स्टिचे जो है हम कास्ट ओन करेंगे बिल्कुल सिंपल तरीके से कास्ट ओन कर लेते हैं तो 28 फंडे 28 फंडे कास्ट ओन करने के बाद जो हमारी यहां पर रो आएगी यह फ्रेंट सायD की फिर्स रो आएगी तो इसे हम जोह सीधा सीधा बुनेंगे तो बॉर्डर की पहली सिलाई हम इस तरीके से सारे फंदे सीधे बुनके कम्प्लीट करेंगे ऐसे तो यह रोवन जो है फ्रंट साइट पर पूरी मैं सीधी बुन लेती हूं अब देखिए राउंग साइट पर पहला फंदा हम स्लिप करेंगे और उसके बाद एक फंदा उल्टा बुनेंगे उल्टा बुनने के बाद अगला फंदा सीधा बुनेंगे तो अब यह दो फंदे हम रिपीट करते जाएंगे पहला सीधा बुनेंगे और दूसरा उल्टा बुनते जाएंगे ऐसे तो ये सिलाई भी मैं यहना तक कमप्लीट कर लेते हूं तो फ्रीन्ग अब देखिए दो सिलाईयां हमने बना ली हैं अब तीसरी सिलाई पर जो है मैं यहाँ पर पहला बटन होल बनाने चारी हूं तो अब यहां पर जो है छे फंदों पर हम जो है साइध बॉर्डर बटन पट्टी चलाएंगे और यहां पर बटन होल भी डालेंगे राइट पार्ट पर तो अब पहला फंदा स्लिप करने के बाद एक फंदा उल्टा फिर एक सीधा अब यहां पर मैं इस तरह के से जाली डा तो इस तरीके से जो है मैंने यहां पर एक बटन होल जो है डाल दिया है और यह छे फंदे हमारे बटन पट्टी के इस तरीके से बने हैं उसके बाद देखिए अब हमने सीधे पर सीधा उल्टे पर उल्टा ही बुनना है ऐसे तो इस सिलाई को हम कम्प्लीट कर लेंगे उसके बाद जो है तीन सिलाईया जो है हम सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बुनते हुए जो है कम्प्लीट करेंगे और छे सिलाई में जो यह छोटा सा बॉर्डर है वो तयार कर लेंगे तो अब ये देखिए ये छे सिलाई का जो है बॉर्डर मैंने कर लिया है तयार साथ में एक बटन होल हमने डाल दिया है और अब देखिए आप जो है हम साइड में 6 फंदो की बटन पट्टी बुनते जाएंगे और 6 फंदो के अलावा यहां पे पैटन को डालते जाएंगे तो पैटन बहुत असान है इसे जो है मैंने पहले अलग से एक वीडियो में भी बताया है तो यहां पे भी मैं आपको एक तो यह 6 फंदे मेरे हो गए है complete अब देखिए पैटन जो है वो तीन फंदो का है और चार सिलाईों का है तो यह आप चार सिलाई में यहां पर दुबा आपको बता रही हूं आप ध्यान से देख लीजिए बहुत आसान है तो पहले हम एक फंदा सीधा बुनेंगे एक उल्टा, सीधा, सीधा, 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 उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा, उल्टा, सीधा सीधा तो यह मैंने जो है यहां तक रिपीट कर लिए तीन फंदे एंड में सीधा ही बुन लेंगे अब रॉंग साइट पे रो टू देखिए सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा फंदा बुनके कंप्लीट करेंगे तो पहला फंदा स्लिप करेंगे उसके बाद एक ब्लीट कर दीजिए एंड में 6 फंदे जो है हमने सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा इन्हें भी बुनना है ऐसे अब आज आते हैं थर्ड रो छे फंदे साइट बॉर्डर के सीधे पर सीधा उल्टे कर उल्टा बुन लेंगे उसके बाद देखिए अब हम सारी की सारी सारी पूरी उल्टी बुनेंगे पैटन की थर्ड स्लाई जो है वह सारी की सारी उल्टी बुननी है तो फ्रंट चाइट पर ये तीसरी सी लाई पूरी उल्टी और अब देखिए लास्ट रो आती है पैटन की रॉंग साइट पर रोफोर्ड पहला फंदा स्लिप करने के बाद सारी की सारी सिलाई हमने सीधी बुननी है ऐसे तो लास्ट में जो छे फंदे बॉर्डर के आएंगे सिर्फ उसी पर सीधे पर सीधा और उल्टे पर उल्टा बुनेंगे पाकि सारे फंदे हमने जो हैं सीधे सीधे बुनने हैं रोफोर रॉंग जाइट पे पैटन बहुत इजी है बिगनर बहुत असानी से इसे सीख कर किसी भी प्रोजेक्ट पर जो है अपलाई कर सकते हैं तो यह साइट बॉर्डर के छे फंदे सीधे पर सीधे उल्टे पर उल्टा तो अब देखें यह जो चार सिलाई हैं जो हमने अभी बुनी हैं यहां पे रो 104 पैटन की इनहीं को रिपीट करते जाएंगे साइट बॉर्डर हमारा ऐसे के ऐसे ही चलता जाएगा और यह जो आप साइट बॉर्डर आप बुनेंगे तो यह थोड़े से टाइट हातों से बुनिएगा क्योंकि यह जो है इकठा होने वाला थोड़ा सा पैटन है और यह अगर हम डिले हातों से बुनिएगे तो हो सकता है तो और कुछ हातों से जो है लूज लूज आए तो लूज हमें नहीं चाहिए तो यह जो है बिल्कुल टाइट हातों से बुनिए और यह जो है आप जैसे बुनते हैं वैसे बुनिए तो अब इन ही चार से लाइंगे को हम बना दिया है 8 बार और बनाएंगे और 2 बनाइडी मतलब यह जो शुरू की रोणावन और रोटू है इन्हें एक और बार बनाना है उसके बाद हम बटन होल की cutting करेंगे इस पर यहाँ पर तो पहले मैं यह length complete करेंगे और ध्यान रखेगा हमने यहाँ पर बटन होल बनाने है तो यह बराबर बराबर दूरी पर बनाते जाना है तो मैं अब चार स्राइगा बना लूंगी उसके बाद second button हो होल जो है वो बनाऊंगी और उसके बाद सेम उतनी ही दूरी मैं रखूंगी हर बटन होल के बीच में तो मैं अब इतनी लेंथ जो है यह इसकी बुन लेती हूं कि तो अब यह दिखिए यह जो है कि नौ बार मैंने बना लिया है एक तो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ तो यह दिखिए यह जो है मैंने कंप्लीट कर लिया है लगवग साथ इंचिस तो अब जो है हम इसे मैंने एक पैटन की जो है पहली सिलाई जो है वो एक बना ली है फ्रेंट साइट पे और अब यहाँ पे जो है मैं आम ओन डिक्रीज करने जा रही हूँ तो यहाँ पर पहले मैं उल्टे बुंते हुए ही आम होल्सको डिक्रीज करूंगी तो क्योंकि यह रॉंक साइट है और इस इस gender इते हम चैरिक्रीज करेंगे तीन फंदे decrease करेंगे दो और ये तीन ऐसे उसके बाद सारी row इसी तरीके से बनाएंगे और फिर इस row को बनाने के बाद front side पे हम ये वाली row बनाएंगे फिर next row में दो फंदे और decrease करेंगे तीन दो arm holes हम decrease करेंगे इस तरीके से और दूसरी side जो है हम right side से करतें रिखिए इस side जो arm holes decrease करते हैं right side से करते हैं और इस side जो करेंगे वो इस तरीके से wrong side से करेंगे तो अब ये इस तरीके से arm holes decrease करने के बाद थोड़ी सी length जो है हम और बनेंगे तो तीन बार इस pattern को हम उपर और बनाएंगे तो ये रिकी friends ये जो है मैंने ये length इतनी बना ली है ये इस arm hole की जो लगबग आदा length होती है उतनी मैंने बुन ली है और ये pattern अगर आप गिनेंगे तो यहां तगी जो है सत्रा बार complete हो जाता है border के ऊपर स्वारी तेरा बार complete हो जाता है एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा तो तेरा बार complete हो गया है और यहां तक इसकी जो total length आ जाती है वो आ जाती है साड़े आठ से जादा है तो लगबग यह 9 इंच आ जाती है इस तरीके से तो अब देखी क्या करेंगे अब हम neck hole create करेंगे गला घटाएंगे यहां पर तो यह अब जो पट्टी के फंदे हैं छे यह हम ऐसे ही बुन लेंगे और इन्हें हम इसी तरीके से रहने देंगे और जब neck बुनेंगे तो इन्हें ऐसे ही उठाएंगे तो यह 6 फंदे मैंने बुन लिये हैं आप यहां पर लेखी हम किस तरीके से neck decrease करेंगे पहले 3 फंदे कटाएंगे फिर 2 फिर एक तो यह धागा दूस्टी ओर कर लेंगे हम सीधे बुनते हुए जो है यहां पर 3 फंदे कटाएंगे यह इस तरीके से तो यह ऐसे किया है फिर next front side row पर दो घटाएंगे फिर उसके next में एक घटाएंगे तो यहां पर जो है यह neck hole हम create करेंगे और फिर जितनी हमारी यह total length है यहां से यहां तक यह हम पूरी ऊपर complete कर लेंगे तो जितनी बार हमने यह pattern ऊपर बनाया है जितनी length है उसे complete कर लेंगे इस neck hole को पूरा बनाने के बाद पूरा create करने के बाद तो यह requirements यह जो है गोल गले की कटाई आ चुकी है यह रिखे 3-2-1 के order में फिर उपर सीधा सीधा बुना है pattern के हिसाब से और यह length जो है complete कर लिए है back की जितनी length मैंने रखी थी उतनी तो यह वाला part जो है right part मेरा जो है back और right front part जो है यह बनके त्यार हो चुका है और same इसी तरीके से जो है यहां पर मैंने यह दूसरा part जो है left front part जो है वो भी बनाके त्यार कर लिया है same 28 stitches पर जितनी length यहां पर रखी है उतनी length यहां पर रखी हुई है 7 inch की length के बाद 3-2 का armhole और फिर यहां पर same neck की कटाई same length रखने के बाद 3-2-1 और फिर उपर बुना है तो यह मेरे front के दोनों part जो है हो चुके हैं तयार तो इस वाले पर right part पर मैंने buttonholes नहीं रखे है और buttonholes जो है मेरे इस वाले part पर जिससे मैंने आपको बना के बताया है तो इसमें देखिए कितने buttonholes आए एक, दो, तीन, चार, पांच और छटा जो है वो उपर आएगा neck पर तो अब जो next step है वो है हम इनके shoulders जो है जॉइन कर लेंगे तो बहुत easy method है काफी बार मैंने वीडियो में बताया हुआ है अगर सुवी से जोड़ना चाहते है तो उसका भी वीडियो जो है मेरे channel पर है और बहुत clear जो है यहां पर हम उससे जोड़ सकते हैं अगर आपको वीडियो चाहे तो इस वीडियो के नीचे description box मुस्का link आपको मिल चाहेगा अगर आप simple तरीके से three needle method से जो है वो जोड़ना चाहते है shoulders तो आप जोड़ सकते हैं तो यहां पर मैं 3D three needles तीन सलाइओ की help से जो है यह कंदे जो है जोड़ लेती हूं इनके तो यह जो है मैंने कंदे जो है इनके जोड़ लिए है और अब जो है हम इस पर neck बाद में बुनेंगे तो सबसे पहले अब हम sleeves जो है वो बना लेते हैं तो sleeves बनाने के लिए दिखिए फंदे जो है वो हमने कास्टरन करने है 30 तो यहां पर मैंने 30 stitches कास्टरन करने के बाद सेम छे सिलाईों में बॉर्डर बनाया है उसके बाद पैटन को दो बार इस तरीके से बनाया है उपर और अब जो है हम फंदों को increase करना शुरू करेंगे दोनों साइट पे हर इंक्ल्यूड करते जाएंगे तो अब देखिए यहां पर हम फंदे इस तरीके से बढ़ाएंगे नीचे वाले लूप से और फिर पूरी सिलाई जो है हम पैटन के हिसाब से बुनेंगे तो शुरू में इस तरीके से फंदे बढ़ाएंगे और एंड में जो है लास्ट स्टिच के नीचे वाले लूप को बुनके जो है एक फंदा यहां पर बढ़ा लेंगे तो इसी तरीके से हम हर चौती सिलाई पर फंदे बढ़ाएंगे तो छे बार हम टोटल फंदे बढ़ाएंगे एक बार हम यहाँ पर बढ़ा लेंगे इसके अलावा पांच बार और फंदे बढ़ाएंगे तब हम दोनों तरफ फंदों को increase करते जाएंगे 6 फंदे यहाँ, 6 फंदे यहाँ और यह pattern जो है हम total यहाँ तक गुलाई तक जो है 10 बार हम बना लेंगे और उसके बाद 3, 2, 1 के order में जो है हम इस तरीके से गुलाई दे देंगे फिर front side पे सारे फंदे cast off कर देंगे तो अब जो है हम फंदों को बढ़ाते हुए जो है total यहाँ तक जो है हम 10 बार total pattern को बना लेंगे और जैसे कि मैंने आपको बताया 2, 2, 1 के गुलाई देने के बाद हम सारे फंदे cast off कर देंगे फ्रेंट साइट से तो इस तरीके से हम दूसरा स्लीव भी बना के तयार कर लेते हैं तो यह जो है दोनों स्लीव बनके तयार हो चुके हैं देखिए इस तरीके से तो इनको जो है हम यहाँ से जो है रॉंग साइट की तरफ जो है इस तरीके से जो है फ्रेंट साइट अंदर के तरफ करके जो है हम इसे सिलाई कर लेंगे दोनों स्लीप्स को और फिर उसके बाद जो है यह हम फ्रेंट और बैक जोड़ेंगे लास्ट में जो है हम बाजू जो है यहां से जोड़ देंगे तो अब जो है नेक बनाना बाकी रह जाता है तो नेक में देखिए हमें क्या करना है अब हम यहां से शुरू करेंगे बॉर्डर की फंदे जो छे हमने रखे थे वो हम बुन लेंगे पहले तो यहां पर हम धागा जोड़ लेंगे और अब हम एक सीधा और एक उल्टा जासा हमारा चल रहा है वैसे ही करेंगे और यह दागा जो है अच्छी तरीके से गांट लगा के हम अंदर की और से जोड़ लेंगे तो यह बॉर के चेह फंदे बुनने के बाद दिखिए अब हमने जो है कि यहांसे घर स्टी जो भी स्टिच में नजर आ रहा है सारे स्टिचेस को बुनके यहांसे हम फंदे उठाएंगे और फिर यह हमारे पास देखिए 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18 फंदे ला जाते हैं इन्हें हम ऐसे ही बुनेंगे और अब यह फंदे जो हैं हम इस तरीके से उठाएंगे लिए धागा पहले दूसरी और कर लेंगे अगर अपनी और है तो यह जो स्टिचर एंगे यह इन्हें इस तरीके से बुुनते जाएंगे आरा तो यहां पर यहां से यहां और यहां से यहां यह हम सीधे सीधे ही बुन लेंगे तो जितने स्टिचेज हमें नजर आ रहे हैं हम सारे स्टिचेज उठा लेंगे ऐसे तो एक बार मैं इस तरीके से यह स्टिचेज उठा लेती हूँ और दोनों तरफ जो है हम बराबर स्टिचेज उठाएंगे तो पहले उठा लेती हूँ मैं फिर आपको बताती हूँ कि कितने उठाएं हैं तो यह दिखिए यह जो है मैंने फंदे उठाने के बाद एक सीधा और एक उल्टा करके और यहाँ पर जो फंदे हैं मैंने दोनों साइट जो है 16-16 वो कर लिए हैं और उसके बाद बाद जो है बारद आपके हिसाफ से एक सीधा एक उल्टा की एक जो है लाइन मेंने बना ली है और अब फ्राइंट साइड में फिर से आके देखिए अब हम दो सिलाईयों और इसी तरीके से बनाएंगे सीधे पर सीधा उल्टे पर उल्टा करके और यहां पर लास्ट जो है हम एक बटन होल बना लेंगे जैसे हमने पहले बनाया था वैसे ही और ये अब दो सिलाईया जो है हम एक सीधा एक उल्टा करके जो है ऐसे दो सिलाईय चरएक है तो यह दो सिलाईय और कंप्लीट हो गई है तो फंदे उठाने के बाद टोटल तीन सिलाईय जो है वह इस तरही के से बनावि आप देखिए अब जो है हम यह तो फ्रेंज अब जो है हम 6-6 फंदे जो है दोनों तरफ कास्ट अफ कर देंगे यह तरीके से फिर पीछे वाला फंदा ऐसे तो यह सिंपल तरीके से मैं इस तरीके से कास्ट अफ कर दे रही हूं छे फंदे यहां पर आप छे के बजाए अगर पांच फंदे कास्ट अफ करते हैं तो वैसे भी कर सकते हैं यह 6 तो यह मैंने यहां पर चे कास्ट इस फंदे कर दिया है साइड़ बॉर्डर के यह सिलाई हम पूरी यहां तक बनाएंगे और फिर wrong side पे शुरुआत पे इसी तरीके से जो है हमने यहां के side border के 6 फंदे भी decrease कर लेने तो यह सिलाई मैं पूरी बना लेती हूं end तक तो अब wrong side पे हम जो है यहां पे यह 6 फंदे कटाएंगे तो उसके लिए slip कर लिया फंदा और धागा अपने और कर लिया है अब उल्टा वुनेंगे अगला फंदा और फिर पिछला फंदा जो है ऐसे pass कर देंगे आगे वाले पर तो यह इस तरीके से हम दो तीन चार पांच और यह 6 छे फंदे यहां पे भी cast off कर देंगे तो अब हम यह सारे फंदे बुन लेंगे और दोनों साइथ से सीधे बर सीधा उलटे पर उलटा बुनते जाएनगे और यहụर बनेगा तो यह उह लICK आप बड़ा बनाना चाहते है थो बना लीजिए तो आप मैं इस कॉलर को वोना लेती हूं तो फाइनली जो है ये मेरा प्रोजेक्ट जो है हो गया है तयार और अब इसका कॉलर जो मैंने बनाया है उसकी मैं लेंद्ध मता देती हूं टोटल ये लगबग 3 इंच जो है मैंने कॉलर के ये बना है और अगर आप इससे बड़ा बुनना चाहते हैं तो आप इससे बड़ा भी बना सकते हैं और इसी गले में जो है आप छे साथ सिलाईयों को बनाने के बाद जो है सारे फंदे बन करेंगे तो सिंपल गोल गला इससे जो है बनेगा तो यह जो है मैंने इसमें बटन्स लगा लिये हैं और इसकी जो लेंथ है और चड़ाई है सब कुछ मैं आपको बताती हूँ तो इस तरीके से रखेंगे तो यह देखिए लगबग 10 इंच की लेंथ इसकी आती है चड़ाई 10 यह बार्डर से देखिए लगबग 9 इंच की लेंथ आती है इसके स्लीफ जो है वो यहां पर रखने पर 6 इंच आते हैं और यहां पर रखने पर यह लगबग साथ और आठ के बीच में है साड़े साथ इंचेज आते हैं तो यह हो चुका है हमारा बेबी प्रजेक्ट तयार तो बेबी कार्डिगन है फटा फट से बन गया है और इसको बनाने के बाद मेरी 100-100 ग्राम के दो बॉल जो है वो मैंने खोले थे तो उसमें देखिए एक बॉल यह लगबग आधा बच गया है और दूसरा जो है थोड़ा सा बचा है तो इसमें आप देखिए लगबग 1500 ग्राम वूल का इस्तिमाल हुआ है और बची हुई वूल से जो है कैप और सौक्स जो है न्यू बॉर्ण्स के लिए बहुत आसानी से बन जाएंगे इसकी बैक तो ये बहुत ही प्यारा सा छोटा सा जो है प्रोजेक्ट बन के त्यार हुआ है अगर आपको पसंद आता है तो वीडियो को लैक ज़रूर कीजेगा और जुड़ेरी मेरे चैनल के साथ मिलते हैं अगली एक और नई इंट्रेस्टिंग वीडियो में तब तक के लिए बाबाई